Hello friends, welcome to ixamBee. I am Sushil Ragde, ex manager Reserve Bank of India. और आज का वीडियो है एसबीआई का। आपको पता है SO स्पेशलिस्ट ऑफिसर Systems का notification आया है, फ्रेशर्स के लिए है। उसमें, अ, स्केल 1 स्केल 2 बाकी भी पोस्ट है, लेकिन हम यहाँ पे जो बात करेंगे वो स्केल 1 पोस्ट की बात करेंगे। और उन्होंने अभी उनके वेबसाइट पे जो इनिशियल notification आया था ना, उसमें ये सैलरी का पोर्शन उन्होंने नहीं दिया था, अभी उन्होंने ये ऐड किया है। ये जो सीटीसी है ये स्पेसिफिकली मुंबई के लिए उन्होंने बताया है, बाकी सेंटर्स के लिए आप आरटीआई डाल के पूछ सकते हैं या बाकी, अ, मतलब आपके कोई फ्रेंड्स है तो उनसे पूछ सकते हैं कि ये सीटीसी कैसे कैलकुलेट करते हैं और अलग-अलग सेंटर पे कितना है। तो ये अभी सीटीसी जो बात है ये स्पेसिफिक पोस्ट के लिए जो मुंबई में पोस्टिंग रहेगा, इसलिए मैंने कहा है कि स्टेबल जॉब होगा एक पोस्ट के लिए, क्योंकि उन्होंने notification में लिखा हुआ है मुंबई या नवी मुंबई एरिया में होगा। और क्या होता है कभी-कभी एक एडिशनल लाइन देनी पड़ती कि अगर ज़रूरत पड़े तो बाकी जगह पे भी ट्रांसफ़र हो सकता है, वो सिर्फ लीगल पर्पज़ के लिए होता है, लेकिन मैक्सिमम टाइम इसकी जो पोस्टिंग है वो मुंबई में ही रहेगी। और notification में ही उन्होंने एडिशनल एक, अ, स-, पेज ऐड किया है। उन्होंने कहा कि स्केल 1 जो है, यानी कि जो पीओ के इक्विवेलेंट होता है, उसकी सैलरी 18.6768 लाख के आसपास है पर एनम, और स्केल 2 की सैलरी नियर अबाउट 26 लाख के आसपास है। और अगर आप पीओ का देखेंगे ना तो पीओ का कुछ एडिशनल आई थिंक इंक्रीमेंट मिलता है, वो अगर आप पीओ है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। इतनी पोस्ट है और ये वीडियो इसलिए बनाया क्योंकि अभी Last Date है वो पास आ रही है, बहुत लोगों को ये पता नहीं है क्योंकि फर्स्ट टाइम इतने बड़े लेवल पे रिक्रूटमेंट हो रहा है और फ्रेशर्स के लिए है। इसके पहले होता था आईटी के लिए, अ, जो कहते हैं हम, अ, स्पेशलिस्ट ऑफिसर, लेकिन वहाँ पर ना 2 साल का एक्सपीरियंस मांगा था पहले उन्होंने, मैंने प्रीवियस notification देखा है तो बहुत, अ, बड़ा notification है। और अगर आपके कोई फ्रेंड्स है जो इसके लिए एलिजिबल है उनको आप ये इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। बहुत अच्छा जॉब है। एसबीआई देखो क्या है ना, एसबीआई बहुत अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन अगर आप रॉन्ग साइड पे जाएंगे, या रॉन्ग साइड भी नहीं कहूँगा मैं उसको, कि अगर आप पीओ बन के जाते हैं, कोई अगर जोनल ऑफिस में होता है, उनका आपको पता है अलग-अलग ऑफिसेस होते हैं, सर्कल ऑफिसेस होते हैं, तो वहाँ पर जहाँ पर पब्लिक डीलिंग नहीं है वहाँ पे तो अच्छा है, लेकिन पब्लिक डीलिंग आ गई, कहीं पे भी जाइए आप, पुलिस डिपार्टमेंट में जाइए, जहाँ पे पब्लिक डीलिंग होती है वहाँ पे प्रेशर बढ़ जाता है। लेकिन ये जॉब है, ये Systems का जॉब है, यहाँ पे पब्लिक डीलिंग नहीं है और एसबीआई में बहुत अच्छे बेनिफिट्स मिलते हैं। अगर आपको नहीं पसंद तो आप मत जाइए यहाँ पर। जिनको लगता है कि नहीं यार लोग बोलते हैं ये बहुत ग-, गंदा जॉब है, तो भाई सब जॉब ऐसे ही है। अगर मैं आपको हर जॉब का अगर 10 निगेटिव बातें कहेंगे तो आप मुझे बस नाम बता दीजिए जॉब का, आरबीआई के जॉब के मैं 10 नहीं 20 आपको ऐसी चीज़ें बता सकता हूँ। लेकिन भाई कोई भी जॉब ऐसा है कि जो अनएम्प्लॉयड होने से अच्छा ही है, आपको जो पैसे मिलते हैं तो आप उससे आपका बेसिक नीड्स है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे करते हैं। तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जॉब है जिसकी हम बात कर रहे हैं। बाकी स्केल टू की भी जॉब है और ये परमानेंट जॉब है, ये रेगुलर जॉब है, परमानेंट जॉब है, फुल टाइम जॉब है। और इनका जो पोस्टिंग होगा नवी मुंबई, मुंबई में होगा। ये स्केल टू का, इसमें हैदराबाद भी दिया है, अदरवाइज ये होगा। और ये इंडिकेटिव है, यहाँ पे ज़रूरत पड़ने पर कहीं पे भी भेजा जा सकता है, लेकिन ये क्या है, लीगल पर्पस के लिए दिया जाता है, क्योंकि अगर किसी का पोस्टिंग दूसरी जगह पे किया और वो कोर्ट में उन्होंने केस किया तो वो कह सकते कि देखो हमने notification में दिया था, लेकिन 99% केस में मुंबई में ही पोस्टिंग यहाँ पे रहेगा। अभी यहाँ पे देखो उन्होंने इनिशियली ये ऐड नहीं किया था, लेकिन अभी 20 तारीख को इन्होंने ये ऐड किया। जब इस तारीख डेट को आया था उस डेट को ये नहीं था, लोगों ने पूछना चालू किया तो इन्होंने दिया हुआ ये जो नंबर है वो जो थंबनेल पे नंबर दिए वो कोई मेरे मन से नंबर नहीं, क्योंकि मैंने ये जनरली देखा है कि अगर किसी भी जॉब की सैलरी ज़्यादा बताई दी जाती तो कि कुछ कुछ लोग के पेट में बहुत दर्द होता है, वो बोलते हैं कि भाई आप इतनी ज़्यादा क्यों बोल रहे हैं। ठीक, मुझे पता नहीं उसके पीछे का रीज़न क्या हो सकता है, लेकिन होता है, मैंने देखा, इसलिए ये जो है ये एसबीआई ने ही बताया है। अगर आपको कुछ बोलना है तो आप एसबीआई को लेटर लिख सकते हैं कि सर आप इतनी ज़्यादा सैलरी क्यों दिखाते हैं। ठीक है, ये अपना अपना काम है, अगर आपको कोर्ट में केस करना है तो आप कर सकते हैं। ये स्केल वन स्केल टू की सैलरी यहाँ पे दी है और ये जो दी है मैं आपको बता रहा हूँ, ये कोई मेरे मन से नहीं है, मुझे पता है अगर ये मेरे मन से आता तो नीचे बहुत सारे कमेंट आ जाते। आपको करना है तो आप कीजिए, अदरवाइज बहुत लाखों लोग करोड़ों लोग एसबीआई में जाना चाहते हैं, जिसको जहाँ जाना है वो जा सकते हैं, जिसको नहीं जाना है वो छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे ये वैकेंसी देखिए, हम इस पोस्ट की बात कर रहे हैं स्केल वन की, कुछ यहाँ पे बैकलॉग भी है, तो ये टोटल 784 प्लस 14, तो ये 798 पोस्ट है। अलग-अलग आप कैटेगरी वाइज कितनी पोस्ट है यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, एज भी देखो कितना है, यहाँ पे एज भी दिया हुआ है। तो अभी आते हैं बेसिक क्वालिफिकेशन एसेंशियल। तो अभी यहाँ पर क्या है, क्या होता है ये ना अभी पता नहीं, मतलब आप अभी ऑफिसर बनना चाहते हो या बन रहे हो तो आपको ना ये बात समझ में आनी चाहिए तो ये इक्विवेलेंट डिग्री का मतलब आपको समझ में आना चाहिए। लोग बोलते हैं सर सिविल चलेगा क्या, सर मैकेनिकल चलेगा क्या, सर केमिकल इंजीनियरिंग चलेगा क्या, करेक्ट। तो ठीक है भाई, अगर अलाउ भी करेंगे तो ये जो एग्जाम होगा वो आप क्रैक नहीं कर पाएंगे। इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है, ठीक है, ये इसलिए दिया जाता है क्योंकि जो डिग्री का नाम है वो सौ तरीके का हो सकता है। अभी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन है, करेक्ट, ऐसे हो सकता है। अभी कंप्यूटर साइंस है तो कुछ जगह पे कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो सकता है, तो अभी कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग है, तो ऐसे बहुत सारे अभी डेटा साइंस इंजीनियरिंग हो सकता है, तो उसको हम इक्विवेलेंट मान सकते हैं, ठीक है। और फाइनली ठीक है, देखो मान लीजिए अगर आपने ये फॉर्म भर भी दिया कि इक्विवेलेंट सर मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन जो एग्जाम में जो यहाँ पे क्वालिफिकेशन या स्किल्स लगने वाली है वो प्रोग्रामिंग की लगने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर ये समझना बहुत ज़रूरी कि भाई इक्विवेलेंट का मतलब है ये जो दिया हुआ है उसके आसपास अगर है तो आपको इक्विवेलेंट पकड़ेंगे। अदरवाइज मैंने देखा है कि भाई लोग कुछ भी पूछ रहे हैं, सर मैंने इंस्ट्रूमेंटेशन किया है तो क्या इक्विवेलेंट हो सकता है क्या? ऐसा नहीं होगा, उतना आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। एमसीए और इक्विवेलेंट। अभी कुछ कुछ जगह पे क्या हो सकता है कि मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस में कंप्यूटर साइंस एप्लीकेशन हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। इन्होंने इसलिए कभी-कभी क्या होता है कि जो लीगल डिपार्टमेंट है ना उसको बहुत केयर करना पड़ता है, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नाम होता है, ठीक है। अभी M Tech and M S C और है ये, और, और, और ये अलग-अलग नाम यहाँ पे दिया है। तो इक्विवेलेंट का मतलब आपको समझना है कि भाई इसके आसपास का है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, कुछ जगह पे इंफॉर्मेशन साइंस भी हो सकता है, करेक्ट। अगर इंफॉर्मेशन साइंस है तो उसको हम इक्विवेलेंट मान सक-, मान सकते हैं, अगर नहीं भी है तो भाई आप अप्लाई कर दीजिए, देखा जाएगा आगे जाके, करेक्ट। अगर आपको डाउट है तो आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं, ये यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे परसेंटेज का ज़्यादा नहीं है, जैसे बाकी एग्जाम में लगता है वैसा नहीं है, पचास परसेंट चलेगा। और डेट यहाँ पे है वो दिया हुआ है। उसके बाद प्रेफर्ड क्वालिफिकेशन, ये बिल्कुल भी लोगों को ये, ये भी बात समझ में नहीं आती भाई कंपलसरी नहीं है, प्रेफर्ड है, प्रेफर्ड है, ठीक है। प्रेफरेंस का मतलब कंपलसरी नहीं होता है, कुछ लोगों को ये भी बात समझ में नहीं आती है, तो ये हम क्या करें, ठीक है। डेवलपर्स है, उसके बाद फॉर क्लाउड ऑपरेशन है, ये आप यहाँ पे सर्टिफिकेशन देख सकते हैं। अगर आपके पास है तो चलेगा, अगर अदरवाइज सेवेंटी परसेंट वेटेज जो है ना वो एग्जाम को रहेगा, थर्टी परसेंट इंटरव्यू को रहेगा। इंटरव्यू में बहुत सारी चीज़ें देखी जाती है, अगर आपका इंग्लिश अच्छा है, बॉडी लैंग्वेज अच्छी है, पर्सनालिटी अच्छी है, एन नंबर ऑफ फैक्टर्स हो सकते हैं, उस पे बेस पे इंटरव्यू के थर्टी परसेंट मार्क्स डिसाइड होंगे। उसके बाद देखो नेटवर्किंग है, वर्क एक्सपीरियंस है not required, special skills not required, भाई कोई ज़रूरत नहीं, अगर है तो चलेगा, ठीक है, अगर है तो चलेगा। और कुछ लोगों को मुझे याद है ऐसे दो तीन जगह पे मैंने देखा कि भाई लिख दिया, मान लीजिए ये लिख दिया वहाँ पे है सर्टिफिकेशन भी सब कुछ है, लेकिन क्वेश्चन तीन पूछे एक भी नहीं आया तो फिर गया, करेक्ट है। समझ में आया कि ऐसा नहीं कि भाई सर्टिफिकेशन होने से पॉजिटिविटी आएगी या आपका पॉजिटिव इंपैक्ट आएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कुछ लोगों के सर्टिफिकेट है लेकिन नॉलेज नहीं है, लेने के लिए सर्टिफिकेट ले ली, ऐसा भी होता है। तो ये बात सब बहुत मुश्किल है। कभी-कभी क्या है ना, एज अ काउंसलर मुझे इतने सारे सवाल आते हैं, यू कैन नॉट इमेजिन लोग क्या-क्या क्वेश्चन पूछते हैं, भाई हज़ारों टाइप के क्वेश्चन है, इट्स नेवर एंडिंग है। लेकिन अभी इसलिए मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं। और यहाँ पे किस टाइप का एग्जाम होगा। और ये एक बात अच्छी है क्योंकि आपको पता है आज के डेट में अगर आपको कोई भी गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो भी आपको क्वांट इंग्लिश रीजनिंग आना ही है, आना ही चाहिए, अदरवाइज आप नहीं जा सकते। लेकिन कुछ जॉब ऐसे है, और मैंने ऐसे भी लोग देखे कि भाई जिनको क्यूआरई नहीं आता है हम क्या करें, लेकिन उनकी बाकी की स्किल अच्छी है, वैसे लोगों के लिए सेबी का जॉब है भाई, उसको बिल्कुल भी नहीं, अगर क्वांट जीरो भी आता है तो भी चल जाएगा, सेबी में ग्रेड ए ऑफिसर बन सकते हैं, जहाँ पे सैलरी आपको पता है थर्टी प्लस लाख के आसपास है। यहाँ पे भी ऐसा है, यहाँ पे क्या है, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स चाहिए, इसके मार्क्स आपको आ, क्या कहते हैं फाइनल मेरिट के लिए नहीं पकड़े जाएंगे। और यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी नहीं है, ठीक है, निगेटिव मार्किंग भी नहीं है, यानी कि आप अगर तुक्का भी लगाएंगे तो भी माइनस में स्कोर नहीं आएगा, ठीक है। और फाइनल जो आपका रैंक होगा वो इसके बेसिस पे डिसाइड होगा। इसको 35 मार्क्स, इसको आ, क्या कहते हैं, 30% वेटेज है इंटरव्यू को और 70% वेटेज है आपके टेस्ट को, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने कहा इंटरेक्शन होगा। इंटरेक्शन यानी कि जनरल डिस्कशन कि आपको कंप्यूटर कितना आता है, आपने क्या क्या काम किया है, कुछ प्रोजेक्ट्स किए हैं, बताइए क्या क्या प्रॉब्लम आता है, क्योंकि कंप्यूटर में आज के डेट में ना इतने सारे प्रोफाइल्स है और बहुत नई नई चीज़ें आ रही, तो इसलिए वो आपका इंटरेस्ट देखेंगे, आपके साथ एक जनरल इंटरेक्शन करेंगे, इसलिए उन्होंने इंटरेक्शन वर्ड का यूज़ किया। और बहुत अच्छा जॉब है। अगर आप देखेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बहुत अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है, एज अ ऑर्गेनाइजेशन वो बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ प्रोफाइल्स बाय डिफॉल्ट ही ऐसे है कि भाई जहाँ पे प्रेशर बहुत है, मैनेजमेंट का प्रेशर है ऊपर से और आगे से आपके जो कस्टमर का प्रेशर है, ठीक है, इसलिए लोग वहाँ पे कोप अप नहीं कर पाते। लेकिन जिसको प्रोग्रामिंग इंटरेस्ट है, जिसको एक जगह पे रहना है, इतना अच्छा जॉब चाहिए, परमानेंट जॉब चाहिए, लाइफ टाइम के लिए जॉब चाहिए, और एसबीआई में प्रमोशंस भी बहुत फास्ट होते हैं, इसीलिए आप देखिए एसबीआई क्लर्क यानी कि जे और एसबीआई पीओ का बहुत ज़्यादा क्रेज़ है बच्चों में। अगर आपको नहीं है तो भाई आप मत अप्लाई कीजिए, जिसको करना है करने दीजिए। अभी नाबार्ड का आ, क्या कहते हैं वो ऑफिस अटेंडेंट का notification आया है, यानी कि आप उसको पियून कह सकते हैं। भाई वहाँ पे भी हज़ारों लाखों लोग फॉर्म भरने वाले हैं, लोगों की जॉब, लोगों को जॉब की ज़रूरत है, जिसको है वो करेंगे, हम लोगों को क्या बोल सकते हैं। अभी मैंने भी ये वीडियो बना दिया, कुछ लोगों को नहीं है तो भाई छोड़ दीजिए, बहुत सारे लोगों को जाना है। और बहुत अच्छा ऑर्गेनाइजेशन भैया, आप देखो स्केल टू में इतनी सैलरी है, आप आगे जाके कितना मिलेगा आप देखिए, ठीक है। अगर आपके पास बहुत अच्छे ऑप्शन है तो यू कैन फॉलो दैट, ठीक है। और बाकी कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं आंसर देने का ट्राई करूंगा। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.